नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आपको बता दें कि चोगदा मई के शुब एक गारा बुजेशे जादोसों यहश में अंतराल में गरों की बहुती शुब रिष्टती बनने वाली है जादोसों आपको बता दें कि यहष में शनीवार का दिन होगा अर्थात शनीदेव का दिन होगा और जोति शास्त्र में जिस दिन भी शनीवार के दिन होते हैं वहष में दुरलब शेयों का निर्मान श्वेंग शनीदेव करते हैं अपने भाकतों के लिए अपने भाकतों की शन्रेब हमेशा रक्षा करते हैं उनके कर्मों को देकर उन्हें फल देते हैं उन्हें अपने जोन में आगे वढ़ने के लिए नए दिशाएं भी परदान करती है और यह शनीवार का शमय आपके लिए बहुती लाबकारी रहने वाले हैं कि दोस्तों यह शमय दुरलब शयों का निर्मान तो होगा शादिन शादि इन निर्मान में कई बड़ी चमतकारे शीं होंगे जिन्में आप कारे करेंगे तो दोस्तों आपको यह दıście शुपलता है आपके हाथ लगने वाली है जादोसों आपकी जानकारी के लिए बढ़ा दें कि बगवान शंगदेव के श्र आपके होने वाली है नए विचार आपके मन में आएंगे और नए आइडिया श्याप नए ने कारी को करेंगे और उनमें भी बहुत अच्छी शब्लता को प्राप्त करने वाले हैं जैंदोस्तों आपको बिताते कि बगवान शंदेव के सिर्बाश्य आपका यह श्मी बहुत आपका दाएट होता है कि इन शबी शमी का आपकी परकार शड़िपयों मिलाते हैं जैंदोस्तों एसे में दोस्तों आप वीडियो को मिशना करें और शुरू से लेकर अंत दक्त जरूर देखे इनमें आप शबी मैत पुंजार काने को जानेंगे कि इन शमी अंतराल में आरे जोन में क्या क्या शुदार होंगी दोस्तों अंत तक देखिएगा उश्य पहले दोस्तों जो भी वैक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से जैई शर्देव लिखेगा गुरू जी का और बगवान शर्देव का शदे वश्तरबात पराप तो दोस्तों जरूर लिखेगा और अगर आप चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाद वी बेल आइकन को प्रेश करके और परशलेट कर लें तो आई दोस्तों वीडियो को प्रहारम करते हैं दोस्तों किसी भी काम को करने से पहले उस बारे में गहरी जनकार जरूले आपको बदा दें कि इसे बहुत अच्छे नदीति आपको आशिल होंगे घर में शुधार और नवी करण की योजनाएं बनेगी बच्चों को कोई उपलब्दी मिलने से उनका आत्मिश्वास करेगा तथा अपने फ्यूचर के प्रती और अधिक ध्यान देने का मन करेगा इसको प्रांद दोस्तों आपकी सावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों अपने अनमशे खर्चों को सिमीत रखें क्योंकि ये श्मय जो है अचाना कि कोई बड़ा खर्च आपके शामने आपके लिए समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि पुराणी बातों को छोड़कर नई जीवन की तरफ देख पाना आपके लिए शंबह हो सकता है योग थेरेपीट्स की मदद से भानुतों के जो है उलजन कम होगी आपको बता दें कि मित्र द्वारा मिला शयोग आपक आप मिश्वाज भी यह समय बढ़ाने वाले हैं पेसे से तकलीप को दूर करने की आपकी कोशिस जारी रहेगी यह श्रमी अपनी जुरत से अधिक खर्चा करने से आप भजें यह आपके लिए श्रमी बहतर शाविद होंगे और इसको प्राहतों से यह श्रमी आपके लिए होंगे आपको बता दे कि दोस्तों रश्मात्मल तथा रोची पूर्ण कारी में भी कुछ अपना श्रम्य वतित करें इससे दोस्तों आपको खुशी मिलेगी मांस्री रूप से भी रिलेक्स महसूल करेंगे यह श्रमी कुछ चुनोतियां भी आपके शामने आने वाली है प आपके पास युजनाएं तो बहुत आएंगी या पिर बहुत युजनाएं होंगी इस बात को लेकर आप असमंजस में रहेंगे विरुद्यों की इगतिद्यों को भी यसमें नदरन्दाज ना करें यह आपके लिए आवेश्य होंगे और इसको प्रांदों से यह में दोड़ा शों में वर्दाव रखने की आपको आवस्वता होंगी तो इन पर जोड़ द्योंदे और उसको प्रांदों से यह में आपके लिए समयों के आपको बता दे कि दोस्तों आप वने व्यत्तितों और कारिफ परणाली को और बहतर बनाने का प्रयास करते रहेंगे ग अपना शमय नश्क ना करें यह में चल रहें उचित शमय का भरपूर सद्विप्यों करने का शमय होगा तो दोस्तों यह में बिल्कुल भी भालतुजियों पर ध्यानने दें और इन अपने महत्पुन कामों में ध्यान को क्या दित रखें आपको बता दें कि अपने किसी न परगिती को और बढ़ रही है फिर दोस्तों खर्चों पर नेंतर लाने की आपको अवश्यक्ता होंगी घर से समय नए खर्चे अचानक सुथपन हो शकते हैं फिर भी दोस्तों पैसा खर्च करते शमय आप उपने जिवन सेली को बैतर बनाने के लिए पैसा खर्च कर रहे ह या फिर मौज मस्ति करने के लिए इस बात पर ध्यान दें और इसको प्रांदों से यह शमय आपके लिए शमय होगे दोस्तों आपको बदा दें कि किसी समाजिक श्यूष संता से जुड़ने तथा उशमय अपना शयोग देने में यह शमय अधित्तर शमय वहतित होगा अग कि आपके एहम के वज़े से आपके कुछ बंते कारी भी विगड़ सकते हैं तो इस बात का ध्यान रखें शाथी दोस्तों भाईयों के साथ ही कोई मनुठा की स्थिती भी उत्पन हो सकती है समय दारी तता शांती पुर्ण तरिके से काम लेने का प्रयाश करें इसे दोस्तो आत्म गुर्जा भी यह में बनी हुई है फिर भी दोस्तों आप प्रस्तिती का पूरा फाइदा उतना नहीं उठा पा रहे हैं जितना आप सोच रहे थे खुद के जीवन के प्रती अधिक फोकस बढ़ाने की यह में आपको अशकता होंगी दूसरों की मदद करने से पहले अपने काम को पूरा करना आपको यह में शिखना होगा और अगर आपकी केरेट को लेकर बात करें अर्थात आपके वयशाय की तो दोस्तों वयपार श्रमंदी गतिदियों का और अधिक परचार परशाच करना जरूरी है प्रवावशारी नए शंपर्ग भी बनेंगे यह म फाइदे की अप्रेक्षा मेहनत भी आपको ज्यादा करनी पड़ेगी आपको बता दे कि दोस्तों कोई खास शब्लता को यह में आपको नहीं मिलेगी प्रन्तु आपकी भवश्य शमंदी उजनाएं शकार्त मग रहेगी और भवश्य में आपको अच्छी शब्लता भी प् फाइदे की मोक्य भी मिल सकते हैं कोई वशाय की आतरा भी इसमें संभव हो सकता है किसी के सास्थ भी मिलकर कोई प्रुजयक्ट अपड़्य बेस्छर को कर दोब करने कि द्शानी कर सकते हैं और शूंदॉर ông hayaसम में और इसित्ते में आपके लुएम आपको बता दे के बता दें नोकरी पैशा व्यक्ति भी ध्यान रखें कि किसी परकार की राजनीती में आप फंशकते हैं तो सतर करें और इसके प्रांदों से में आपकी लव लाइप को लिकर बात करें अर्थाद आपके पारिवरिक जीवन की तो दोस्तों यह में पती-पत्नी के शंबनों में कुछ मद्भेद रहेंगे प्रन्तु दूसरों से उम्मिद करने के बजाए अपने शभाव में ही बदलाव लाना आपके लिए जर्री होगा दोस्तों यह श्रमी प्रेम शमदों में इदग्यां भी बनी रहेंगी और इसके उप्रांदों से यह श्रमी आपके लव लाइप के लिए जिवन के लिए दोस्तों आपको बदा दे यह श्रमी अध्याधिक वैस्ता के बावजूद भी घर परिवार पर अधिक ध्यान नहीं दे पाएंगे प्रन्तु जिवन शात्य और परिवार शद्राश्यों का स्योग आपके उपर बना रहेगा जिसे दोस्तों घर की भैस्ता भी उत्तम बने रहेगी। साथ दिनर तदा घुमने फिरने का प्रोड़ेम भी बना शकती हैं और इसके प्रांदोसे यश्में आपके स्वास यानिस सहत को लिकर बात करें तो दोस्तों यश्में वनसान नूगत बिमारी शमदी फुराने रोग दोबारा उठ सकते हैं इसलिए दोस्तों यश्में लाप पर पूरा परहिज रखें यह आपके श्वास के लिए बैतर होंगे इसको बाहन दोस्तों यह आपके स्वास के लिए समयूंगे आपको बता दे नचला जुकाम्त की समस्या भी आपको परिशान कर सकती है दोस्तों यह लाप रोहाई बिल्कूल ना परते हैं और अपना बेंदे